Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आप सबसे शेयर करूंगी कि आप सिर्फ 3 दिनों में अपने फेस पर से dark spots, pigmentation, freckles और melasma को कैसे दूर कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। पर वीडियो शुरू होने से पहले आप मेरे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और बेल बटन प्रेस कीजिए, जिससे कि आप मेरा कोई भी फ़ायदेमंद वीडियो मिस ना करें। इन skin whitening ice cubes को बनाने के लिए आपको चाहिए होगा एक मीडियम साइज़ खीरा। आप खीरे को पील ऑफ करके उसको छोटे छोटे पीसेस में काट लीजिए। नेक्स्ट आप एक मीडियम साइज़ आलू लीजिए और उसे भी छील कर छोटे छोटे पीसेस में काट लीजिए। अब आप एक मीडियम साइज़ anar लीजिए और उसे भी छील कर उसमें से उसके दानों को अलग कर लीजिए। अब एक ब्लेंडर में आलू, खीरा और anar को डाल के इन सब का एक स्मूथ पेस्ट बना लीजिए। जब पेस्ट बन जाए तो आप उसमें 1 tablespoon of lemon juice add कीजिए और सबको अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अब आप इस पल्प को एक आइस क्यूब ट्रे में डालकर फ्रीज कर लें। आप इन ice cubes को बनाकर 20 दिन तक फ्रीज़र में स्टोर कर सकते हैं। जब आपको ये ice cubes यूज़ करनी हो तो सबसे पहले आप कच्चा दूध लें और एक कॉटन बॉल को उसमें डिप करके अपने फेस और नेक को वाइप कर लें। कच्चे दूध में भरपूर मात्रा में लैक्टिक एसिड होता है जो कि डार्क स्पॉट्स को लाइटन करता है। नेक्स्ट आप एक आइस क्यूब लीजिए और उसे ऐसे करके अपने फेस और नेक पर अच्छे से अप्लाई कीजिए। आलू में कैटलिस्ट नाम का एक एंजाइम होता है जो कि डार्क स्पॉट्स, ब्लेमिशेस और एक्ने स्कार्स को रिड्यूस करता है। इसमें पोटेशियम भी होता है जो कि स्किन को हाइड्रेट करके मॉइस्चराइज करता है। इसमें माइल्ड ब्लीचिंग प्रॉपर्टीज भी होती हैं जो कि मेलेनिन प्रोडक्शन को रिड्यूस करता है। खीरे में भरपूर मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट्स एंड सिलिका होता है जो कि हमारी स्किन को नेचुरली लाइटन करता है। क्यूकम्बर से डार्क स्पॉट्स लाइटन होते हैं और अनइवन स्किन टोन भी इम्प्रूव होती है। anar में स्किन लाइटनिंग कंपाउंड्स होते हैं जो कि स्किन को बहुत इफेक्टिवली नेचुरली लाइटन करता है। इसमें एंटीऑक्सीडेंट्स सच एज फ्लेवोनॉइड्स और विटामिन सी एंड ई होता है जो कि सैगिंग स्किन और रिंकल्स को रिड्यूस करता है। नींबू में विटामिन सी होता है जो कि डार्क स्पॉट्स और डार्क पैचेस को लाइटन करता है। इसमें स्किन लाइटनिंग ब्लीचिंग प्रॉपर्टीज होती हैं जो मेलेनिन प्रोडक्शन को भी रिड्यूस करता है। आप इस ice cubes को अपने फेस पर या जहाँ जहाँ आपके डार्क स्पॉट्स या एक्ने स्कार्स या स्किन pigmentation है वहाँ पर अप्लाई कीजिए। आइस क्यूब अप्लाई करने के बाद आप इसे सूखने के लिए कम्प्लीटली छोड़ दीजिए और सूखने के बाद आप इसे ठंडे पानी से धो लीजिए।
मैक्सिमम रिजल्ट्स के लिए आप दिन में 2 बार इस रेमेडी को यूज़ कर सकते हैं। इन skin whitening ice cubes के कुछ ही दिन के इस्तेमाल से आपकी स्किन एकदम फ्लॉलेस और स्पॉटलेस हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये रेमेडी पसंद आई हो तो इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ ज़रूर शेयर करें और मेरे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ऐसे ही फ़ायदेमंद वीडियोज़ के लिए। Thank you. See in my next video.